नमस्कार, स्वागत है आप सभी का History 360 चैनल पे। मैं रवि कुलरिया स्ट्रक्चर राजस्थान से। आरपीएससी द्वारा जो फर्स्ट ग्रेड की वैकेंसी के लिए विज्ञप्ति जारी की गई है उसके संबंध में आपने वीडियो वगैरह विज्ञप्ति वगैरह देख ली होगी, क्योंकि मैं वीडियो बनाने में पहले ही काफ़ी लेट हो चुका हूँ। मैं प्राचीन भारत वस्तुनिष्ठ पुस्तक की प्रिंटिंग के लिए जयपुर गया हुआ था, तो इसलिए मैं स्टूडियो में उपलब्ध ही नहीं था, तो वीडियो कहाँ से बनाता। लेकिन फिर भी वैकेंसी आई है और फर्स्ट ग्रेड के लिए हम विशेष तौर से काम करते रहते हैं, तो इसके लिए एक वीडियो बनाकर क्या कुछ अलग अलग कैटेगरीज़ में अलग अलग जगहों पर रहने वाले विद्यार्थियों को ध्यान रखना है, जिनको कुछ बातें समझ में नहीं आ रही हैं, उसके संबंध में इस वीडियो में हम बात करेंगे। पोस्ट वगैरह के इत्यादि की चर्चा करेंगे, क्या क्या प्रमाण पत्र चाहिए, पर एग्ज़ाम का पैटर्न क्या है, किस प्रकार से, और इस बार क्या थोड़े बहुत चेंजेस हुए हैं उसके बारे में एक ब्रीफली बात करेंगे। बहुत ज़्यादा लेंथी बनाने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी आप इस संबंध में काफ़ी सारे वीडियोज़ देख चुके हैं। तो मैंने पहले ही हाईलाइट कर लिया कि अपने को किस किस मुद्दे पर बात करनी है। तो <clears throat> ये लास्ट में आए हुए, सबसे पहले पहुंच जाते हैं यहाँ पर अपन। हाँ, तो यहाँ पर पदों की संख्या जिसको लेकर सबसे ज़्यादा विवाद वाली स्थिति है कि पद बहुत कम आए हैं। वो निश्चित ही बात है, मिनिमम भी कोई सोच रहा था तो छः सात हज़ार पदों की सोच रहा था, और ये बाईस सौ दो के करीब पद हैं। और अलग अलग सब्जेक्ट में देखें तो कई सब्जेक्ट में कम है, कई सब्जेक्ट में है तो उसमें जैसे शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब के लिए ज़्यादा सीटें हैं, बैकलॉग है, क्योंकि पिछली वैकेंसी में जैसे पॉलिटिकल साइंस का पेपर काफ़ी टफ था, फोर्टी परसेंट वाली काफ़ी दिक्कत हुई लोगों को, जिसके कारण उनके पद नहीं भरे गए, तो उनको ये दे दिया। तीन विज्ञ तीन परीक्षा वर्षों में वो पद बार बार आते रहते हैं यदि वो नहीं भरे जाते हैं किसी कैटेगरी के, और फिर उसके बाद में वो निरस्त हो जाते हैं, मतलब वो सामान्य पदों में गणना हो जाती है तीन बार के बाद में। तो ये पिछली आप नीचे देखेंगे ज़्यादातर ये दो हज़ार बाईस वाली वैकेंसी के पद हैं जो कि नहीं भरे गए थे और फिर बैकलॉग में आए हैं। इसमें नीचे मैं आपको दिखा दूंगा। तो सब्जेक्ट वाइज पदों में देखो, हिंदी, इंग्लिश, राजनीति विज्ञान, भूगोल के सामान्य तौर पर आप वैसे देखेंगे तो पद ठीक हैं, फिजिक्स के, मैथमेटिक्स के भी पद ठीक हैं, हाँ केमिस्ट्री के पद कम हैं, हिस्ट्री के पद कम हैं, इस प्रकार से। अब यहाँ पर पदों में कमी या वृद्धि की जा सकती है तो देखो होता ही रहता है, लिखा हुआ ही रहता है, लेकिन जितने पद खाली हैं उसका तो ये बीस परसेंट भी नहीं है, तो काफ़ी सारे पद खाली हैं। और डीपीसी की जो बात हो रही है, हर महीने एक बार न्यूज़ आती है कि प्रमो विभागीय जो प्रमोशन होता है, डिपार्टमेंटल प्रमोशन डीपीसी, उसका वो होने वाला है। अभी भी आए फर्स्ट ग्रेड के लिए कि सेकंड से फर्स्ट में होने ही वाला है, कि दीपावली से पहले हो जाएगा, नियुक्ति दीपावली के बाद में जाएगा, वो फिर अटक गया। उसके में कुछ पेच हैं जिसके कारण वो नहीं हो रहे हैं, और अब की बार चौथा वर्ष है जब वो नहीं हो रहे हैं। तो जब तक वो मामला नहीं निपट जाता है तब तक वो पीछे के जो खाली पद हैं उन पे वैकेंसी जारी नहीं की जा सकती। इसलिए अब मेरे को लग रहा है कि जो दीपावली पे वो डीपीसी करने की बात करी थी उसमें फिर कोई पेच फंसा है जिसके कारण वो डीपीसी नहीं हो रही है। और फिर उन्होंने कहा, ये सोचा है कि चुनाव आए हुए हैं, आनन फानन में ये निकाल देते हैं, ये डीपीसी वाला मामला मामला निपटेगा तब बाद में देखेंगे। तो बहुत अधिक संभावना है कि इनमें निश्चित रूप से पदों में ये पद करीब तकरीबन चार गुना हो सकते हैं। ये बहुत अधिक संभावना है, हंड्रेड परसेंट श्योर कोई भी नहीं कह सकता, वो सिर्फ कहने वाली बात है, कोई कह देता है तो। जैसे वैकेंसी के लिए भी सब अब यही मान रहे थे, अब तो कोई चुनाव बाद में आएगी, लेकिन वैकेंसी तो आ गई। तो ये थोड़ा सा अनिश्चित है कि होगा कि नहीं होगा। संभावना आप पूछेंगे तो ज़्यादा यही है कि संभावना इसमें बढ़ने की है, और तकरीबन इससे जो अभी है उससे चार गुना पद हो सकते हैं।
तो यहाँ पर पदों की संख्या वगैरह आपने सबने देख ली है, कैटेगरी वाइज भी आपने देख ही ली होगी। मैं इससे आगे बढ़ जाता हूँ और मुद्दे की बात करते हैं। अब देखो यहाँ पर मैंने आपको बताया ना, पंजाबी में, राजनीति में, गृह विज्ञान में, भौतिक विज्ञान में, गणित, संगीत और शारीरिक शिक्षा में जो बैकलॉग पद हैं उनका यहाँ पर विवरण दिया गया है। अब इससे आगे चलने पर यहाँ देखो कुछ जरूरी पॉइंट हैं। अब योग्यता किसके लिए क्या चाहिए, जिनको योग्यता का पता है वो स्किप करके आगे चले जा सकते हैं। तो उपयुक्त पद क्रम संख्या एक से ग्यारह के लिए और तेरह से पंद्रह के लिए। एक से पंद्रह में बारह नंबर छोड़ के जो कि होम साइंस का है उसको छोड़कर बाकी एक से पंद्रह के लिए सारे जो सब्जेक्ट हैं उनके लिए यहाँ पर बताया गया है कि पोस्ट ग्रेजुएशन आपके पास होना चाहिए, आपके पास पोस्ट ग्रेजुएशन होना चाहिए और साथ में आपकी बीएड होनी चाहिए, डिग्री और diploma in education recognise by National Council of Teacher Education, मतलब बीएड है ये। तो आपके पास post graduation plus BEd, PG plus BEd. अब इनके अंतिम वर्षों में कोई हो, जैसे किसी का पीजी का अंतिम वर्ष चल रहा हो या किसी का बीएड का अंतिम वर्ष चल रहा हो, वो भी इसके अंदर पात्र है। शर्त ये होती है, नीचे दिखा भी दूंगा मैं आपको, शर्त ये होती है कि जिस दिन एग्जाम शुरू होती है, एग्जाम कैलेंडर की फर्स्ट जो डेट है उस दिन तक आपकी योग्यता पूरी हो जानी चाहिए। यानी आपकी एमए या एमएससी एमकॉम कंप्लीट नहीं है तो उस दिन तक हो जानी चाहिए। आप फाइनल ईयर में अभी होने चाहिए, नहीं तो आप फॉर्म नहीं अप्लाई कर सकते। अप्लाई कर देते हैं, बोलते हैं तो वापस लेने का एक मौका ही देते हैं, उसके बाद में आप नहीं करते हैं तो कार्रवाई होती है, एक साल के लिए डिबार भी कर देते हैं आपको ये। तो फिर एक से चौदह के लिए जो पद है उसके लिए पीजी या बीएड, इसके अंतिम वर्ष में या तो परिणाम नहीं आया हो या परीक्षा भी नहीं हुई हो, मतलब एडमिशन हो जाना चाहिए, प्रीवियस का रिजल्ट आके फाइनल में एडमिशन हो जाना चाहिए, तो वो इसके लिए पात्र है। पदक्रम संख्या बारह जो है वो मैंने आपको बताया होम साइंस के लिए था, तो उसमें उसका एक अलग कॉलम इन्होंने बना दिया, क्योंकि यूजीसी के अलावा Indian Council of Agricultural Research, इसमें भी पोस्ट ग्रेजुएशन हो सकता है, तो ये अलग इसकी संस्था है एक। पदक्रम संख्या 16 के लिए ये आपका जूलॉजी उसके बायोलॉजी के लिए है। तो बायोलॉजी के लिए कौन कौन अप्लाई कर सकता है, जिसने zoology, botany, microbiology, biotechnology, life science, bio science और इनमें पोस्ट ग्रेजुएशन हो और साथ ही बॉटनी और जूलॉजी ग्रेजुएशन लेवल पर आपके पास होना चाहिए। ग्रेजुएशन में बॉटनी और जूलॉजी होना चाहिए और पोस्ट ग्रेजुएशन है वो आपका इन ये जो सब्जेक्ट दे रखे हैं सारे, इनमें से किसी एक में पोस्ट ग्रेजुएशन होना चाहिए प्लस बीएड होना चाहिए। पदक्रम संख्या सत्रह के लिए जो कॉमर्स के विद्यार्थी हैं तो पोस्ट ग्रेजुएशन आपका कॉमर्स के अंदर होना चाहिए विद बीकॉम। एक तो ऑप्शन क्या है, post graduation with commerce, post graduation in commerce और विद बीकॉम होना चाहिए, और कोई नहीं। और या फिर दूसरा ऑप्शन क्या है, पोस्ट ग्रेजुएशन और equivalent examination recognized by UGC in commerce having at least two teaching subject of higher secondary, जो अभी राजस्थान बोर्ड में चलते हैं, जैसे आ, कोई आपका स्टेटिस्टिक्स चलता है और अकाउंट्स का चलता है, इकोनॉमी चलता है, एक दो और चलता है, मतलब चार पांच सब्जेक्ट हैं, उनमें से कोई दो आपके पास होना चाहिए। फिर साथ में बीएड होना ही चाहिए। पदक्रम संख्या अट्ठारह के लिए ये आगे, अच्छा फिर ये ड्राइंग के, म्यूजिक के, इस प्रकार से हैं, कोच के लिए वो देखिए। अब देखिए इसके लिए आपकी एज कितनी होनी चाहिए वो भी, और और क्या क्या चाहिए, ये क्या हो गया, अच्छा सेलेक्ट करना पड़ेगा। हाँ, और देखिए ये वांछित शैक्षिक अर्हता वाला मैंने आपको बता ही दिया कि अंतिम वर्ष की परीक्षा में सम्मिलित हो चुका हो, हुआ हो या सम्मिलित होने वाला हो, वही इसमें कर सकता है। पे लेवल मैट्रिक्स एल बारह है, अड़तालीस सौ ग्रेड पे वाली, चौवालीस हज़ार तीन सौ बेसिक प्लस डी उससे शुरू होता है, लेकिन दो साल आपका वो फिक्स पे रहता है। वो जानकारी यहाँ पर दी गई है। एज के बारे में इक्कीस से चालीस वर्ष, और यहाँ क्रम क्रम संख्या चार को छोड़कर बाकी जितने भी पोस्ट हैं एक से चौबीस तक के, उसमें से सिर्फ चार को छोड़कर बाकी सबको एक साल की छूट यहाँ पर दी गई है, क्योंकि पिछला विज्ञापन है वो आया है उसके बाद में एक वर्ष बीत चुका है, तो एक साल की छूट इनको दे दी गई है। चौथा राजस्थानी का है, तो दो हज़ार बाईस में राजस्थानी की नहीं आई थी, दो हज़ार अठारह में आई थी, तो उस बात को लगभग छः साल हो चुके हैं, लेकिन अधिकतम छूट तीन साल की दी जाती है, तो उनको वो अधिकतम छूट है वो तीन वर्ष की राजस्थान वाले के लिए दे दी गई है। बाकी सबके लिए एक वर्ष की अतिरिक्त छूट है। आपकी दिनांक है एक एक दो हज़ार पच्चीस, तो एक एक दो हज़ार पच्चीस के अनुसार आप अपनी आयु देख लें कितनी हो रही है, उसमें एक साल की आपको छूट मिल जाएगी। बाकी अलग अलग वर्गों के अनुसार जो छूट होती है वो आपने देख ही ली होगी, यहाँ पर दी गई है। यदि आप S C, S T, O B C, M B C या ई डब्ल्यू एस से हैं तो पाँच साल की छूट मिलेगी। यदि आप इन वर्गों की महिला हैं तो आपको दस साल की छूट मिलेगी। यदि आप जनरल वर्ग की महिला हैं तो आपको पाँच साल की छूट मिलेगी। अब यहाँ पर जनरल वर्ग देखिए, यहाँ राजस्थान लिख रखा है, यहाँ राजस्थान लिख रखा है, यहाँ अन्य राज्यों की जनरल वर्ग की महिला है उसको भी पाँच साल की छूट मिलेगी। तो अन्य राज्यों के विद्यार्थी हैं वो अप्लाई कर सकते हैं, वो जनरल में काउंट होते हैं, भले ही आपका वर्ग कुछ भी हो, आपका जेंडर कुछ भी हो, आप जनरल में ही काउंट होंगे। यहाँ पर आप सामान्य अनारक्षित वर्ग की महिला को पाँच साल की छूट जरूर है। विधवा एवं विच्छिन्न विवाह परित्यक्ता महिलाओं के लिए अधिकतम आयु सीमा नहीं है। फिर उसके बाद में आ, कोई कैदी वगैरह इसकी दे रखी है, भूतपूर्व कैदी के मामले में लागू नहीं होगी और इस प्रकार की चीज़ें दे रखी हैं। हम आगे बढ़ते हैं। देखो चयन कैसे होगा, प्रतियोगी परीक्षा आयोजित होगी जिसके अंदर दो पेपर होते हैं, पेपर वन और पेपर टू। ऑब्जेक्टिव परीक्षा होती है, दोनों पेपर की कॉमन मेरिट बनती है, मतलब दोनों के अंक जोड़ के फिर आपकी मेरिट निकाली जाती है। और बाकी चीज़ें नीचे मैं बता दूंगा। वस्तुनिष्ठ रूप से ऑब्जेक्ट सारे क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव आते हैं। फॉर्म आप कब अप्लाई कर सकते हैं, पाँच नवंबर से चार दिसंबर के बीच में आरपीएससी की वेबसाइट पर जाके, और फिर आप वन टाइम रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। एसएसओ पे पहुंच जाएंगे, वहां से क्लिक करेंगे तो, या फिर आपने वन टाइम रजिस्ट्रेशन कर रखा है, डायरेक्ट आप एसएसओ पे जाके लॉगिन करके वहां से भी आप अप्लाई कर सकते हैं। वो प्रक्रिया दे रखी है। बाकी ई मित्र वाले के पास जाएं तो अपना फॉर्म खुद भरवा के देख के अच्छी तरीके से चेक करके फिर सबमिट करवाना। फिर आपको जब तक उसका संशोधन आप नहीं कर पाते हो तब तक आपके फिर वो तैयारी हो ही नहीं पाती। बार बार किसी किसी को मैसेज करते रहोगे कि संशोधन कब होगा, कैसे होगा, ये होगा कि नहीं होगा। उससे अच्छा है एक दिन जाके बढ़िया तरीके से घंटा भर बैठ के उसको जब भी नंबर आए उसके पास बैठ के अच्छे तरीके से अपना काम करवाओ, नहीं फिर इसमें आपको समस्या आ जाती है। और हर बार होता है ऐसा, कोई ना कोई विद्यार्थी। राजस्थान राज्य के पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग की क्रीमीलेयर श्रेणी के आवेदक तथा राजस्थान राज्य से भिन्न राज्यों की अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, ये देखो सा, साफ शब्दों में बता देता हूँ। राजस्थान में ओबीसी और एमबीसी के लिए क्रीमीलेयर लागू है, तो यदि आप उस श्रेणी से ऊपर की आय वर्ग के हैं तो आपको जनरल में आवेदन करना होगा। और दूसरे राज्यों के सभी वर्गों के ही जनरल में आते हैं। यहाँ दे रखा है राजस्थान राज्य से भिन्न राज्यों की एससी, एसटी, ओबीसी और अति पिछड़ा वर्ग, इनमें किसी भी हो या ईडब्ल्यूएस, कहीं कोई किसी भी कैटेगरी भी हो, वो सभी किसमें आएंगे, सामान्य वर्ग के अंतर्गत आएंगे। यहाँ पर क्लियर हो गई बात। यदि आप राजस्थान में ओबीसी, एमबीसी इस प्रकार से एसबीसी बोल दो तो इस प्रकार से यहाँ आप पिछड़ा वर्ग में किसी में भी, तो आपको यदि क्रीमी लेयर में आते हैं तो आपको आरक्षण का लाभ नहीं मिलेगा अपनी कैटेगरी का, और आप जनरल में फॉर्म अप्लाई करेंगे। और दूसरे राज्यों के किसी भी कैटेगरी का अभ्यर्थी हो वो जनरल में अप्लाई करेगा। आप अप्लाई करते समय भी ध्यान रखेंगे, ये नहीं कि आप उसमें गलती से भर दिया कि मैं तो एससी से हूँ, मैं तो ओबीसी से हूँ, मैं तो एमबीसी से हूँ, तो आप ध्यान रखेंगे कि आप जनरल में अप्लाई करेंगे। फिर फिर यहाँ पर ये हो गया और पैसा वैसा दे रखा है 600 400 400 वन टाइम रजिस्ट्रेशन वाला होता है ये। अब ये देखो scheme and syllabus of competitive examination for the post of school lecturer, यानी Exam Pattern क्या होगा। साढ़े चार सौ मार्क्स टोटल, जिसमें से पहला पेपर 150 मार्क्स का, दूसरा पेपर 300 मार्क्स का। आप 150 मार्क्स का मतलब ये है कि इसके अंदर आपके क्वेश्चन आते हैं 75, एक क्वेश्चन दो नंबर का होता है तो 150 हो गया। और इसमें आते हैं क्वेश्चन सब्जेक्ट वाले में 150 गुना दो, तो ये आपका 300 हो गया, वो आपका 150 हो गया, टोटल हो गया 150 और 300 दोनों को मिलाकर 450 में से मेरिट बनती है। ठीक है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे, नेगेटिव मार्किंग 1/3 होती है, दे यहाँ पर रखी है 1/3 नेगेटिव मार्किंग होती है। मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स 40% है दोनों पेपर में अलग अलग, फॉर ईच पेपर अलग अलग 40% आपको दोनों पेपर में लाने हैं। इसके लिए एससी और एसटी को 5% का रिलैक्सेशन है। नीचे यहाँ पर ये दिया गया है कि भूतपूर्व सैनिकों और विशेष योग्यजन को न्यूनतम उत्तीर्णांकों में छूट मिलेगी। ठीक है, और एससी एसटी के लिए 5% की दे रखी है यहाँ पर। फिर इसमें पेपर वन और पेपर टू में एग्जाम में पैटर्न में सिलेबस, जो कि इसका फुल सिलेबस नहीं है, ये फुल सिलेबस इसमें इसमें दिया हुआ भी एक जगह फुल सिलेबस जारी किया जाएगा अलग से। ये इसका देखो <clears throat> मुख्य मुख्य बातें कि फर्स्ट पेपर क्या होता है, सेकंड पेपर क्या होता है, वो यहाँ पर दिया हुआ है। क्या कर दिया मैंने, हाँ ये देखिए पहला पार्ट है इसमें history of Rajasthan and Indian history with special emphasis on Indian national movement. हालांकि इसमें कल्चर पिछली बार भी लिखा हुआ नहीं था, लेकिन सिलेबस जब आपने डिटेल्ड सिलेबस देखा तो उसमें राजस्थान का कल्चर भी था, इस बार भी आने की संभावना ही है। तो ये आपके लगभग लगभग पहले इसमें दिया हुआ रहता था, पिछली वैकेंसी से इन्होंने ये हटा दिया कि किस पार्ट से कितने क्वेश्चन आएंगे, तो अभी सिर्फ गेस होता है वो। तो लगभग 15 क्वेश्चन इससे आए थे, आने की संभावना है। इसमें आप देखेंगे मेंटल एबिलिटी टेस्ट, स्टेटिस्टिक्स और मैथमेटिक्स। इसको यदि हम एक इकाई मान लें, सेकेंडरी लेवल की मैथमेटिक्स है ये, उसी लेवल की स्टेटिस्टिक्स है, तो इसके आपके 10 क्वेश्चन हो जाते हैं।
मैथमेटिक्स, मेंटल एबिलिटी और स्टेटिस्टिक्स के मिला के लगभग दस क्वेश्चन आते हैं आपके। लैंग्वेज एबिलिटी में हिंदी और इंग्लिश के आपके पाँच पाँच क्वेश्चन आते हैं, यानी ये दस प्लस पाँच प्लस पाँच, यानी ये लगभग बीस नंबर का पोर्शन आता है, बीस क्वेश्चन का। ये ये अंक नहीं बता रहा मैं, क्वेश्चन बता रहा हूँ। फिर उसके बाद में करंट अफेयर के लगभग दस मान लो आप, इसका डिटेल्ड सिलेबस आ जाएगा तो आपको पता चल जाएगा। इसमें नेशनल, इंटरनेशनल और राजस्थान तीनों का करंट पूछा जाता है। हालांकि कुछ स्पेसिफिक बिंदु होते हैं, जैसे महिलाओं से संबंधित है, परमाणु ऊर्जा से संबंधित है, पिछले साल एक बार महामारी दे दिया था कोविड के टाइम में अलग से ऐड करके, खेल से संबंधित है, तो उसमें उस टॉपिक को ध्यान में रखते हुए एक बार उनको देख लेना होता है, क्योंकि जब भी आप करंट की किताब पढ़े, न्यूज़पेपर पढ़े, तो आपको आइडिया रहना चाहिए कि हाँ ये टॉपिक करंट में है, तो यहाँ थोड़ा ज़्यादा ध्यान देने की आवश्यकता है। इसके लिए पेपर वन के लिए और पेपर टू इतिहास के लिए, और विषयों का मुझे नहीं आइडिया, पेपर वन के लिए और पेपर टू इतिहास के लिए दो सेपरेट वीडियो में बनाने की कोशिश करूंगा, जिसके अंदर आपके कोई भी क्वेश्चन है आप इसमें वीडियो के कमेंट में लिख सकते हैं कि आप क्या पूछना चाहते हैं, मैं उसकी बुक लिस्ट वगैरह के बारे में और इसकी तैयारी कैसे करनी है, किस प्रकार से करनी है। यदि आप मुझे सुनना चाहते हैं तो मैं बनाऊंगा, नहीं अन्यथा आपको देखने की, अपना टाइम वेस्ट करने की आवश्यकता नहीं है। फिर उसके बाद में करंट अफेयर्स के लगभग दस क्वेश्चन हो गए, general science, Indian polity, geography और राजस्थान, इसमें ये हो गए। तो पिछली बार ज्योग्राफी के ज़्यादा पूछ लिए थे, कहीं आठ, कहीं नौ, कहीं दस। अब की बार मुझे लगता है कि इसमें पाँच पाँच प्रश्न ही पूछे जाने की अधिक संभावना है, तो पंद्रह क्वेश्चन आपके ये हो जाएंगे। एजुकेशन साइकोलॉजी और वो जो उसमें तकनीकी वाला कंप्यूटर वाला वो दे रखा था ना, आईसीटी वगैरह, वो सारा जो सेकंड पेपर में आता था उसमें से एक चीज़ हटा ली है, एजुकेशन साइकोलॉजी, जैसा कि पीछे आया भी था इसके संबंध में। और एजुकेशन साइकोलॉजी एक वर्ड, एक जो पार्ट है वो यूनिट यहाँ पर आ गई है एजुकेशन साइकोलॉजी वाली। और डिटेल्ड सिलेबस तो आएगा तब पता चलेगा कि इसमें क्या आएगा क्या नहीं आएगा, अभी कुछ पता नहीं। तो एजु बाकी वही है, एजुकेशन मैनेजमेंट है, एजुकेशन सिनेरियो इन राजस्थान है और ये राइट टू एजुकेशन एक्ट है। तो एजुकेशन साइकोलॉजी इसमें आ गई है। पिछली बार लगभग लगभग दस दस क्वेश्चन इस पार्ट में से पूछे गए थे। अब चूंकि एजुकेशन साइकोलॉजी इसमें ऐड हो गई है तो संभावना यही जताई जा रही है कि इसमें से आपके पंद्रह क्वेश्चन आ सकते हैं। तो इस प्रकार से आप इनका एडिशन कर सकते हैं, पंद्रह पंद्रह तीस और पैंतालीस तो ये हो गए, और बीस दस तीस और दस चालीस ये हो गए। ज़्यादा कर दिए गए मैंने, अंक लिख दिए गए किसी में, अच्छा ये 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 गलत जोड़ दिया मैंने, ये हो गए ना इसके टोटल बीस, वो मैथ्स वाले अलग से थे। तो पंद्रह पंद्रह तीस और पैंतालीस और दस और बीस तीस पचहत्तर, पचहत्तर क्वेश्चन हो गए। पंद्रह हिस्ट्री के लिए हो गए राजस्थान और आ, इंडिया की, पाँच इसके हिंदी के, पाँच इंग्लिश के, मैथ्स रीजनिंग के आपके दस हो गए, तो बीस ये हो गए, ठीक है। और ज्योग्राफी, पॉलिटी और जनरल साइंस के पाँच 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 हो गए, और ये साइकोलॉजी एजुकेशन मैनेजमेंट के पंद्रह हो गए, टोटल पचहत्तर क्वेश्चन हो गए। ये डेढ़ सौ नंबर का ये पार्ट हो गया। यहाँ पर ये भी पहले डिवाइड रहता था, अब दो दो बार से नहीं हो रहा है। यहाँ पर आपको सीनियर सेकेंडरी लेवल का सब्जेक्ट, और ग्रेजुएशन लेवल का सब्जेक्ट और पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल का सब्जेक्ट। पहले इसमें होता था कि इसमें से पचपन परसेंट ऐसे, इस प्रकार से पचपन क्वेश्चन ऐसे, अभी नहीं दिया हुआ होता है इसके अंदर, तो किसी से भी पूछ ले सकते हैं। और कई बार हमने देखा कि कई सब्जेक्ट के अंदर ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन का ज़्यादा पार्ट पूछ लिया है ना, किसी में कम पूछ लिया, तो वो आपको इक्वल ही तैयारी करनी होती है सभी पार्ट की। फिर उसके बाद में पेडागोजी, ये देखिए यहाँ आ गया, एजुकेशन साइकोलॉजी ऊपर चला गया, बाकी बचा हुआ पेडागो पेडागोजी हो गया, teaching learning material, use of computers and information technology in teaching learning, ये हो गया वाला पार्ट। अब इसके क्वेश्चन कितने आएंगे वो देखो अभी तय नहीं है, लेकिन लगभग बीस एक क्वेश्चन आप मान के चलो इसके पूछे जा सकते हैं, कम भी हो सकते हैं, ज़्यादा भी, ज़्यादा तो संभावना कम ही है, पंद्रह बीस एक क्वेश्चन आप मान के चलो इसके पूछे जा सकते हैं। बाकी ये आपका पार्ट सब्जेक्ट का है, जिसका डिटेल्ड सिलेबस पहले वाले सिलेबस में उन्नीस बीस का फ़र्क आ सकता है, बाकी लगभग वही सिलेबस रहने की संभावना है विभिन्न विषयों में। जल्दी ही आ जाएगा सिलेबस, तो उस पर हम चर्चा कर लेंगे, इतिहास विषय में इसमें भी चर्चा कर लेंगे। बाकी ये लगभग वही है, है ना, आप तैयारी कर सकते हैं, तैयारी में आपको कोई भी किंतु परंतु की आवश्यकता नहीं है। इसके संबंध में अभी मैं अलग अलग बताने लग जाऊंगा तो फिर टाइम लग जाएगा, इसका अलग से बता देंगे किस प्रकार से कौन कौन सी बुक और इसके बारे में चर्चा करनी है। यहाँ पर ये दे ही दिया, और ये इस एग्जामिनेशन, ये सारी चीज़ें इसके अंदर समझ में आई गई, और कुछ है नहीं। आगे प्रमाण पत्र वगैरह की बात कर ली, कोच वगैरह के लिए दिया हुआ है। अब इसमें आगे चलते हैं हम, लास्ट में प्रमाण पत्र वगैरह वाली थोड़ी सी मैं गाइडेंस दे देता हूँ। नए बच्चे होते हैं उनको नहीं पता होता है, बाकियों को तो शायद इन चीज़ों के बारे में पता ही होगा। S C, S T, O B C और अति पिछड़ा वर्ग, आर्थिक रूप से कमजोर, ई डब्ल्यू एस हो गया, इनको <clears throat> आरक्षण का लाभ लेने के लिए जाति प्रमाण पत्र ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि तक का जारी किया हुआ। जिस दिन आवेदन की अंतिम जो तिथि है, लास्ट डेट आवेदन की, उस तक का आपका इसके संबंध में प्रमाण पत्र बना हुआ होना चाहिए। यदि कोई इसके बाद का बना हुआ बना लेता है, भूल जाता है, तो उसके लिए साथ में एक शपथ पत्र देना होता है। आय प्रमाण पत्र है पिछड़ा वर्ग और अति पिछड़ा वर्ग, क्योंकि क्रीमी लेयर वाला इनमें सिस्टम होता है तो इनको आय प्रमाण पत्र भी लगता है। तो आय प्रमाण पत्र आपकी माता पिता की आय के आधार पर बनता है। इसी प्रकार से जो महिला है उनका भी आय प्रमाण पत्र माता और पिता की आय के आधार पर बनता है, पति की आय के आधार पर नहीं बनता। यहाँ पर दे भी दे रखा है अलग से भी कि पति के नाम, निवास स्थान और आय के आधार पर जारी जाति प्रमाण पत्र मान्य नहीं होगा। प्रमाण पत्र वगैरह हैं, जाति के हों, आय के हों, वो पिता के नाम पर चलते हैं। इसके बाद से आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग का ई डब्ल्यू एस का जो प्रमाण पत्र है उसमें अभ्यर्थी एवं उसके पिता के नाम को दर्शाते हुए नियमानुसार पारिवारिक आय के आधार पर जो निर्धारित प्रारूप है, सक्षम अधिकारी है उसके द्वारा जारी किया हुआ प्रस्तुत करना होगा प्रमाण। और राजस्थान राज्य का मूल निवासी होना चाहिए। मैंने आपको बता दिया किसी भी वर्ग का हो, बाकी किसी भी वर्ग का हो, यदि स्टेट दूसरा है तो वो जनरल में ही काउंट होगा, उसका किसी भी प्रकार के आरक्षण का लाभ उसको नहीं मिलता है। तो ये सारी चीज़ें इसके अंदर बेसिक बेसिक मैं बताना चाह रहा था आपको थी। और क्या हो गया ये, हाँ ठीक है, ठीक है, हाँ इसके नीचे कुछ है भी नहीं वैसे। तो ये सारी चीज़ें होती थी आवेदन के संबंध में, Exam Pattern के संबंध में। अब यदि बुक लिस्ट के बारे में है तो वो शायद मैं कल तक उसके वीडियो बना पाऊँगा और एक दो दिन में मैं कोशिश करूँगा इसके संबंध में वीडियो बना दूँ। और कोई आपका कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट वगैरह में लिख देंगे, और इसके संबंध में वीडियो और देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यदि आपको लगता है कि कोई ज़्यादा आवश्यकता है नहीं तो आपको करने की आवश्यकता नहीं है। जो भी आपके प्रश्न हो कमेंट में बताना। बुक लिस्ट वगैरह के लिए तो मुझे पता ही है विद्यार्थी बार बार मैसेज कर ही रहे हैं, उसके संबंध में बता देंगे जल्दी ही। सिलेबस आने का मुझे भी इंतजार है, सिलेबस आ जाएगा, यदि उसमें कुछ बदलाव होगा तो निश्चित रूप से उस पर चर्चा कर लेंगे। आपको वीडियो कैसा लगा है कमेंट में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।